हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Poco m4 Pro में और Mi Redmi Note 9 Pro में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। पोको में है six point forty three inch की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। एम आई की है display six point sixty seven inch की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। पोको में आपको नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। एम आई में है सिक्सटी हर्ट्ज़ का। डिस्प्ले क्वालिटी में पोको बेस्ट है। बात करते हैं प्रोसेसर की। पोको का है मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो पाँच गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। एम आई का है प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का सेवन ट्वेंटी जी का, सी पी यू है टू पॉइंट थ्री का हार्ट ऑक्टा कोर का, एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ अठारह का। और दोनों का ही प्रोसेसर बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, तो पोको का है ट्रिपल, मेन कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, फिर एट का, पी टू का। एम आई का है क्वाड में, मेन कैमरा है फोर्टी एट का और दोनों का फ्रंट कैमरा सेम है, सोलह मेगापिक्सल का मिल जाता है पंच होल कैमरा के साथ। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, तो पोको में है पाँच हज़ार एम एच की, एम आई में है पाँच हज़ार बीस एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और पोको में चार्जर है तैंतीस वाट का, एम आई में है एटीन वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। दोनों में आपको ट्रिपल सिम मिलती है, वारंटी है एक साल की, कनेक्टिविटी है दोनों में थ्री जी और फोर जी की। दोनों में रैम सेम है चार जी बी और छः जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम है चौंसठ जी बी एक सौ अठाईस जी बी की। दोनों में आपको एंड्रॉयड इलेवन मिलता है अपने अपने यू आई के साथ। बात करते हैं प्राइस की। पोको का है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है तेरह हज़ार रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप पोको के साथ जा सकते हो, बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है।